bijnor में अवैध संबंधों का राज खुलने के बाद प्रेमी ने प्रेमिका के पति को जान से मारने की साजिश रच डाली और अपने दो दोस्तों को साथ लेकर काम को अंजाम देने के लिए निकल गया, जिसके बाद प्रेमिका के पति को चाकू से मारने का प्रयास किया गया। गनीमत रही कि आरोपियों ने जल्दीबाजी में प्रेमिका के पति साबिर को मरा हुआ सोचकर जंगल में फेंक दिया, जिसके बाद वह उठकर आबादी में पहुंच गया और आप बीती सुनाई। पुलिस ने मामले में 3 अभियुक्तों को गिरफ्तार करके जेल भेजने की कार्रवाई शुरू कर दी। पूरा मामला है, मुस्तकीम नाम का युवक अफजलगढ़ क्षेत्र के गांव मानियावाला गढ़ी में 3 वर्ष पूर्व रहता था। इसी दौरान उसकी एक पड़ोसी महिला से आंख लड़ गई और दोनों को प्यार हो गया। महिला का पति साबिर मुंबई में रहकर काम करता था। साबिर को प्रेम संबंधों की जानकारी हो गई। उसने अपनी पत्नी को खूब खरी खोटी सुनाई, जिसके बाद गुस्साए पत्नी के आशिक मुस्तकीम ने साबिर को रास्ते से हटाने के लिए अपने दो दोस्तों के साथ मिलकर हत्या करने की साजिश रच डाली और प्लाट खरीदने के बहाने उसको नगीना के जंगल में ले गए और जान से मारने का प्रयास किया। आरोपियों ने चाकू से साबिर पर हमला बोल दिया, जिसमें साबिर खून से लथपथ हालत में अधमरा हो गया। साबिर को मरा हुआ छोड़कर तीनों अभियुक्त फरार हो गए। इसके बाद साबिर को होश आया और वह उठकर बस्ती में पहुंच गया और आप बीती सुनाई। तभी साबिर ने पुलिस में शिकायत की और पुलिस ने संज्ञान लेते हुए मामले को गंभीरता से लिया और आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई की। इसी मामले में पुलिस ने तीनों अभियुक्तों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया। bijnor से नीरज कुमार की रिपोर्ट।
साबिर नाम का एक व्यक्ति जो मनियावाला थाना अफजलगढ़ के रहने वाले हैं, मुंबई में रहकर के काम करते हैं। मुस्तकीम नाम के एक कारी जो वहाँ के मस्जिद में थे, साबिर की पत्नी से उनका प्रेम प्रसंग हो गया। मुस्तकीम ने साजिश के तहत साबिर को हटाना चाहते थे रास्ते से। 24 तारीख को जब मुंबई से आ रहे थे अपने दो साथियों के साथ, नगीना में होटल में खाना खिलाया, देर किया, फिर हरौली रोड पर ले जा करके चाकू से हमला करवाया। उसी दौरान एक गाड़ी आ गई, मृत अवस्था में जान करके उनको छोड़ करके भाग गए। पुलिस ने इन्वेस्टिगेट करके दोनों बदमाशों को, मुस्तकीम को हिरासत में लिया। चाकू के साथ में 2 लाख रुपए में राशि तय हुई थी, 50,000 रुपए एडवांस में दिया था, 21,000 रुपए पुलिस ने बरामद कर लिया। मुस्तकीम ने बदमाशों को मोटरसाइकिल और चाकू वगैरह प्रोवाइड किया था। अभियुक्तों को गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है।